आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे एक चीज़, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या है। सोमवती अमावस्या को सर्वश्रेष्ठ अमावस्या कहा गया है। शास्त्रों के अनुसार सोमवती अमावस्या पर किए गए पूजन उपाय, स्नान, दान, तर्पण, श्राद्ध अन्य अमावस्या की तुलना में कई लाख गुना अधिक पुण्य फलदायी होते हैं। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और इन्हीं दुर्लभ शुभ संयोगों के कारण माता लक्ष्मी जी आज काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। दोस्तों, अगर आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे एक चीज़ तो माता लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, आज सर्वार्थ सिद्ध योग भी है। आज सोमवती अमावस्या के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहा है। साथ ही साथ आज बट सावित्री और शनि जयंती भी है और आज ज्येष्ठ मास की यह सोमवती अमावस्या के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से आज के दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है। अगर आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा देते हैं एक चीज़ तो माता लक्ष्मी जी आपके घर में स्थिर वास करेंगे। क्योंकि दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू को सीधे तौर से माता लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं और झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें और झाड़ू के नीचे ऐसा क्या दबा कर रख दें सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए और सारी परेशानियां दूर हो जाएं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। क्योंकि झाड़ू जो है वो माता लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्र रूपी परेशानी को घर से बाहर निकाल देती है। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या है। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की यह अमावस्या आज सोमवार के दिन पड़ने से सोमवती अमावस्या के नाम से जानी जाती है। दोस्तों, आज कई सारे दुर्लभ संयोग बन रहे हैं, इसलिए आज झाड़ू का यह प्रयोग जरूर करें तो आपके घर से गरीबी दूर हो जाएगी। आपके घर से जितनी भी परेशानी या निगेटिविटी है वो दूर हो जाएगी। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो आपको आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले करना है, जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको बाहर दिला सकता है, छुटकारा दिला सकता है। वैसे झाड़ू माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें भी बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बात बताएंगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रखें तो घर के कलह क्लेश खत्म हो जाएंगे और घर में माता लक्ष्मी जी का वास होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा है। यह बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं।
इसलिए झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से कुछ समय में ही आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होता है, लेकिन कुछ विशेष नियमों का पालन भी करना चाहिए, कुछ बातों का विशेष ध्यान भी रखना चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि सोमवती अमावस्या के दिन सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू बिल्कुल भी ना लगाएँ, ऐसा ना करें वरना लक्ष्मी जी रूठ जाएंगी। क्योंकि दोस्तों आज सोमवती अमावस्या है। दोस्तों आज कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। दोस्तों आज माताएं और बहनें अपने पति की लंबी आयु के लिए सोमवती अमावस्या का व्रत भी रखेंगी। आज के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से आज के दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है। मान्यता है कि अगर सोमवती अमावस्या के दिन अगर आप शाम के समय या रात में झाड़ू लगाते हैं तो माता लक्ष्मी रूठ जाती है, इसलिए बिल्कुल भी यानी कि आप बिल्कुल भी झाड़ू ना लगाएं। और अगर आपने लगा लिया है तो आप जो कूड़ा है उसे बाहर बिल्कुल ना फेंकें, वरना लक्ष्मी चली जाएंगी बाहर। तो छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ज्योतिष की माने तो झाड़ू को एक ही जगह पर रखने की व्यवस्था करें। अब ऐसा नहीं कि कहीं पर भी आपने झाड़ू रख दिया इधर और उधर, ऐसा ना करें, वरना घर से आपके जो धन आता है वो आगमन प्रभावित होगा और आर्थिक परेशानियों से आपको गुजरना पड़ सकता है। तो झाड़ू को जहाँ तहाँ ना रखें। और झाड़ू अगर आपने सपने में देख लिया है सोमवती अमावस्या के दिन, जी हाँ दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या के दिन अगर आपने सपने में देख लिया है झाड़ू तो इसका मतलब है कि आर्थिक नुकसान होने वाला है। इसलिए अगर आप ऐसे सपने देखें तो तुरंत गाय को सुना दें। अगर आपने और दिन अगर देखा है तो आप गाय को सुना दें या फिर पौधे को, लेकिन आज सोमवती अमावस्या के दिन अगर आपने देखा है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि दोस्तों आज के दिन बहुत विशेष रहेगा। दोस्तों मान लीजिए कुछ साल छः महीने से आपके घर में झाड़ू पड़ा हुआ है और ख़राब नहीं हुआ है, लेकिन आप इसे फेंकना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन फेंक दीजिए, क्योंकि इससे निगेटिविटी घर में ज़्यादा बढ़ जाती है। ज़्यादा पुराना झाड़ू यूज नहीं करना चाहिए और ना ही टूटा फूटा हुआ झाड़ू घर में यूज करना चाहिए। इससे क्या होता है कि जब आप झाड़ू लगाएंगे तब टूट टूट कर गिरेगा तो जीवन की धन की परेशानियों को बढ़ा देगा। पुरानी झाड़ू को घर में बिल्कुल भी ना रखें और जब भी नई झाड़ू उपयोग में लाएं तो आज सोमवती अमावस्या के दिन आप नई झाड़ू खरीद कर लेकर आएँ और नई झाड़ू आप यूज करें, या फिर शनिवार के दिन भी आप यूज कर सकते हैं। यानी कि नई झाड़ू आज लेकर आएँ, आज सोमवती अमावस्या के दिन। आज 30 मई सोमवार के दिन आज सोमवती अमावस्या है। जी हाँ दोस्तों, 30 मई के दिन आज सोमवती अमावस्या है। आज आप नई झाड़ू लेकर आए और नई झाड़ू का यूज भी कर सकते हैं, तो घर में खुशियाँ आएंगी और हर तरह से धन में लाभ होगा। जिस तरह से आप घर में धन को छुपा कर रखते हैं, उसी प्रकार से झाड़ू को भी छुपा कर रखने की व्यवस्था करें। अब ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी आपने रख दिया, लोगों की नज़रों से बचाने की व्यवस्था करें। भूलकर भी आप खुले आंगन पे, खुले आसमान के नीचे बिल्कुल भी ना रखें, वरना जीवन में परेशानियां बढ़ जाएंगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे रखते हैं झाड़ू को तो जीवन से कष्ट बढ़ते हैं, तो ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी घर में रखें हमेशा ही ढक कर रखने की व्यवस्था करें। वैसे झाड़ू को रखने की जो सही दिशा होती है वो उत्तर और पश्चिम की दिशा होती है, तो आप उसे उसी दिशा में रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात कि जब आप झाड़ू लगाएंगे तो कभी भी क्या होता है कि कई बार बच्चे झूठ इधर उधर कर देते हैं और फिर झाड़ू से समेट देते हैं, तो ऐसा ना करें। पहले पानी वगैरह डाल दें, फिर झाड़ू लगाएं। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या यानी कि आज 30 मई के दिन सोमवती अमावस्या है। कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, इसलिए आज के दिन बहुत विशेष रहेगा। आज के दिन शनि जयंती और वट सावित्री भी है। आज के दिन कई सारे सर्वार्थ सिद्ध योग और दुर्लभ राजयोग का निर्माण हो रहा है। इसी कारण से माता लक्ष्मी जी आज काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। अगर आप रात सोने से पहले आज सोमवती अमावस्या के दिन और झाड़ू के नीचे कुछ दबा के रख दें तो माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में स्थिर वास करेंगी माँ लक्ष्मी जी। तो आज रात सोने से पहले अगर आपके घर में किसी प्रकार की नेगेटिव है, आपको लगता है जैसे किसी ने कुछ तंत्र मंत्र के बाधाएं करा रखी है, नज़र दोष टोने टोटके करा रख, तब आप क्या करेंगे? तब आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे पाँच या छः साबुत लाल मिर्च दबा के रख दें रात सोने से पहले, तो इससे नेगेटिविटी घर से अगर किसी ने कुछ कराया है तो दूर हो जाएगी, और अगर किसी ने नहीं भी कराया तो कभी वापस नहीं आएगी। तो नज़र दोष वगैरह और तंत्र मंत्र की बाधाओं से बचने के लिए पाँच छः साबुत लाल मिर्च जरूर झाड़ू के नीचे दबा दें। दोस्तों, अगर आपको धन संपत्ति की कामना है, विशेष प्रकार की कोई भी दिक्कतें चल रही है, नौकरी बिजनेस व्यापार में तरक्की चाहिए, तो रात सोने से पहले आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे लौंग और इलायची जरूर दबा के रख दें। दो लौंग दो इलायची, इससे माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। और साथ ही एक सुपारी भी आप जरूर दबा के रख दें। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप गोमती चक्र दबा के रख दें। गोमती चक्र माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। साथ ही साथ माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय चीज धनिया है। ग्यारह मात्रा में साबुत धनिया जरूर दबा के रख दें, तो माता लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। धन अन्न के भंडार सदैव भरे रहेंगे। आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे एक रुपए का सिक्का दबा दें। एक रुपए का सिक्का दबा देते हैं तो इससे भी विशेष कृपा माता लक्ष्मी की प्राप्त होगी। बाद में एक एक रुपए के सिक्के को चाहे तो अपने धन के स्थान पर भी रख सकते हैं। दोस्तों, आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप पाँच या छः जो हल्दी की गांठ होती है उसे आप दबा दें तो आपके घर में संतान और वैवाहिक जीवन में सुखमय जीवन जीने का अवसर मिलेगा और माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होगी। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप एक मोर पंख दबा दें। आज सोमवती अमावस्या के दिन रात सोने से पहले एक मोर पंख दबा के रख देते हैं तो माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा भी प्राप्त होगी। माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में कभी भी अन्न धन के भंडार खाली नहीं रहेंगे और माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप कुछ रखें या ना रखें, कमल गट्टे के बीज रख दें। कमल गट्टे के बीज माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, इसलिए कमल गट्टे का बीज रखते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा से असीम कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों ये चीज़ें ज़रूर आप दबा के रख दें तो माता लक्ष्मी का असीम कृपा प्राप्त होगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी जीवन में आपके। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।